नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, Himalaya Edu Hub के इस YouTube platform पर एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, ये वीडियो आपको अंत तक जरूर देखना है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही शानदार स्ट्रेटेजी बताने वाला हूं आगामी छह महीनों की, जिससे आप अपनी वर्दी का सपना पूरा कर सकते हो। जी हाँ, मैं बातचीत कर रहा हूँ जेल प्रहरी सीधी भर्ती परीक्षा 2025 में आपकी एग्जाम होगी, अप्रैल में आपकी एग्जाम होगी। कंप्लीटली मैं आपको बताऊंगा, एग्जाम नॉन सीईटी है, सीईटी से बिल्कुल बाहर है, ना टेन प्लस टू से इसका कोई संबंध है, ना सीईटी ग्रेजुएशन से इसका कोई संबंध है। लेकिन हमें एक एक चीज को अच्छे से देखना पड़ेगा। कंपटीशन यहाँ भी ज्यादा रहेगा, अच्छे खासे पदों की संख्या भी आने वाली है, लगभग चार हजार पद इसमें आने वाले हैं। जो मंडल होते हैं उनके अकॉर्डिंग यहाँ पे पद आएंगे, कौन से मंडल में कितने पद हैं वो सारी चीजें डिटेल से जब नोटिफिकेशन आएगा तब मैं एक और वीडियो के माध्यम से आपको एक एक चीज बारीकी से बताऊंगा। फिलहाल आज के इस वीडियो में अपन बातचीत करेंगे योग्यता क्या रहनी चाहिए, उसके बाद अपन देखेंगे इसमें लगभग पदों की संख्या जो मैं आपको बता चुका हूं, आयु की बातचीत करेंगे, रणनीति की बातचीत करेंगे और साथ साथ में पेपर कौन कौन से सब्जेक्ट का होता है, कितने मार्क्स का पेपर होता है, नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं है, वो सारी चीजें अपन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। एक बार आप सभी वीडियो को लाइक कर देंगे, जो विद्यार्थी नए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बातचीत करेंगे योग्यता की। योग्यता क्या चाहिए भाई? योग्यता योग्यता चाहिए सिर्फ दसवीं पास। योग्यता कितनी होनी चाहिए अपने पास में? सिर्फ टेंथ पास, दसवीं पास हमारी योग्यता होनी चाहिए। उसके बाद में बातचीत करें अगर अपन एज की, आयु की बात करें तो आयु क्या चाहिए भाई? 18 वर्ष से 26 वर्ष की आयु होनी चाहिए। 18 वर्ष से 26 वर्ष की आयु होनी चाहिए। ये किसके लिए? General category. अब छूट दी जाती है आयु में कितने वर्ष की भाई? पांच वर्ष की छूट किसको दी जाती है? पांच वर्ष की छूट दी जाती है ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी वाले जो कैंडिडेट हैं, जो पुरुष हैं, पुरुषों को कितनी दी जाती है? पांच वर्षों की छूट। जो पुरुष हैं, ये जो मैं कैटेगरी लिख रहा हूं, जो पुरुष कैंडिडेट हैं उनको पांच वर्ष की छूट दी जाती है। और जो महिला कैंडिडेट्स हैं, जो महिला कैंडिडेट्स हैं उनको भाई दस वर्ष की छूट दी जाती है। महिला कैंडिडेट, महिला अभ्यर्थी जो हैं उनको दस वर्ष की छूट दी जाती है। ये जो कैटेगरी है इनकी जो महिला अभ्यर्थी हैं उनको दस वर्ष की छूट दी जाती है आयु में, और जो पुरुष हैं उनको पांच वर्ष की छूट दी जाती है। मतलब जो पुरुष हैं वो अगर इकतीस साल तक के भी हैं तो भी वो एग्जाम दे सकते हैं। ये किसकी बात होगी भाई? आयु की बात हो गई। अब अपन नेक्स्ट बातचीत करेंगे कि एग्जाम का पैटर्न कैसा होता है, पेपर कैसा होता है। ये सारी की सारी बातें अपन किसे आधार मान के कर रहे हैं? अपन आधार मान के कर रहे हैं लास्ट जो जेल प्रहरी की एग्जाम हुई थी उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन था उसको बेस बना के मैं आपको कंप्लीट सारी चीजें बता रहा हूं। उस पेपर को बेस बना के वर्तमान में जिस तरह से नजरिया चल रहा है पेपर्स का, पेपर्स की जो प्रकृति है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको सारी की सारी स्ट्रेटजी बताने वाला हूं। देखिए अब अपन बातचीत करेंगे एग्जाम की। टोटल अगर मैं बातचीत करूं तो भाई टोटल पांच सौ अंक का यह आपका पेपर रहने वाला है जेल प्रहरी का। इसको देखो दो भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? दो भागों में इसको बांटा गया है। एक तरफ लिखित परीक्षा होगी, एक तरफ लिखित परीक्षा होगी और दूसरी तरफ शारीरिक परीक्षा होगी। शारीरिक जिसमें आपकी दौड़ वगैरह होती है, और शारीरिक में क्या है भाई, सिर्फ दौड़ है। अब दौड़ कितनी देर की है, पहले अपन शारीरिक की बात करेंगे और कितने अंक की है वो भी बातचीत करेंगे। दौड़ देखो, जो पुरुष हैं, पुरुष जो हैं उनके लिए पांच किलोमीटर की दौड़ है। कितनी देर में, पच्चीस मिनट का उनको समय दिया जाएगा, पच्चीस मिनट का समय। और जो महिलाएं हैं, फीमेल्स के लिए दौड़ कितनी दूरी की है भाई, पांच किलोमीटर दूरी, लेकिन इनको समय अतिरिक्त दिया जाएगा, दस मिनट का अतिरिक्त समय मिलेगा, इनको पैंतीस मिनट का समय दिया जाएगा रनिंग के लिए। इसमें वही ऐसा है कि चाहे आप पच्चीस मिनट में आओ दौड़ में, चाहे आप पंद्रह मिनट के अंदर पांच किलोमीटर निकाल लो, आपको सेम मार्क्स मिलेंगे। ये एकदम क्वालिफाइंग नेचर के लिए होता है शारीरिक परीक्षा आपकी। इससे पहले आपकी एग्जाम होगी, इसके, इसे, इसका जो भारांक है वो है भाई कितना, सौ नंबर। अब लिखित परीक्षा जो होगी अपनी वो कितने अंक की होगी भाई, चार सौ अंक की अपनी लिखित परीक्षा होगी। इस लिखित परीक्षा को भी तीन भागों में बांटा गया है। मेरी बात को आप ध्यान से सुनेंगे, सिलेबस पे चर्चा करने वाला हूं मैं, और वही अपनी स्ट्रेटेजी होगी। जो लिखित परीक्षा होगी इसको तीन भागों में बांटा गया है, और इसका पहला भाग कौन सा होगा, देखिए इसका पहला भाग होगा अपना मैथ्स और रीजनिंग। लेवल भाई टेंथ का ही रहेगा, लेवल टेंथ का रहेगा maths and reasoning. Second part में लिख रहा हूं भाई India GK plus general science GS plus current affairs, ये पार्ट मैं लिख रहा हूं सेकंड। और थर्ड पार्ट में यहां पे लिख रहा हूं राजस्थान, राजस्थान की हिस्ट्री, राजस्थान की ज्योग्राफी, ध्यान से सुनना, ज्यादा बड़ा सिलेबस नहीं है, राजस्थान की आर्ट एंड कल्चर। ये आपका जेल प्रहरी का सिलेबस रहने वाला है। अपने पास समय कितना है बेटा, छह महीने लगभग हमारे पास में छह माह का समय है, क्योंकि अपनी एग्जाम कब है, नौ अप्रैल, ग्यारह अप्रैल और बारह अप्रैल दो हजार पच्चीस में अपना एग्जाम होगा और अपन इसकी तैयारी करेंगे। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तब मैं एक और वीडियो आपके लिए लेके आऊंगा, बहुत ही शानदार। सिलेबस में कोई चेंज नहीं होगा, माइनर सा कोई चेंजमेंट हो सकता है, एक दो पांच परसेंट, इससे ज्यादा बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा सिलेबस में। और अब मैं इनका आपको वेटेज बताता हूं, और वही है सबसे प्रमुख बात। अब मैं इनका वेटेज आपको बताता हूं। देखो चार सौ अंक का है, पहले क्वेश्चन बताता हूं मैं आपको। मैथ्स और रीजनिंग का जो पार्ट है यहां से आएंगे पैंतालीस क्वेश्चंस, ओके। और इंडिया जीके वाला, जनरल साइंस वाला, करंट अफेयर्स वाला जो पार्ट है, यहाँ से आएंगे भाई 25 क्वेश्चंस। और जो राजस्थान वाला पार्ट है, Rajasthan history, Rajasthan geography, Rajasthan art and culture, ये वाला पार्ट रहने वाला है भाई अपना, कितने क्वेश्चन आएंगे? 30 क्वेश्चन। टोटल 100 क्वेश्चन हो गए, 45 और 25 70, 70 और 30 100 क्वेश्चन हो गए। तो टोटल क्वेश्चन कितने आएंगे पेपर में? 100 क्वेश्चन आएंगे टोटल। 100 प्रश्न आएंगे। 100 प्रश्नों के लिए समय दिया जाएगा आपको 2 घंटे का, और मार्क्स कितने होंगे भाई? 400। मतलब एक सवाल कितने नंबर का हो गया? 4। एक सवाल 4 नंबर का हो गया। अब क्या सर इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है? बिल्कुल है जी। नेगेटिव मार्किंग कितनी है? अगर आपका एक सवाल गलत होता है तो आपका एक नंबर कम हो जाएगा। एक सवाल गलत होगा तो एक नंबर आपका कम हो जाएगा, और एक सवाल आपका सही होता, होता है तो आपके 4 नंबर बढ़ जाएंगे। तो ये बात थी भाई कंप्लीट। ये लिखित परीक्षा आपने फिर से देख, देख ले, एक बार आप फिर से देख लो। जैसे 400 नंबर मैथ्स रीजनिंग का part, India GK, GS and current affairs, Rajasthan history, geography, art and culture, उसके बाद जो शारीरिक दक्षता परीक्षा होती है, पुरुष की दौड़ कितनी है, महिला की दौड़ कितनी है, ये सारी की सारी चीजें जो है मैं आपको बता चुका हूं। एक बार फिर से अपन थोड़ा सा देख लेते हैं, थंबनेल में कोई चीज अपन ने मिस तो नहीं कर दी है। योग्यता की अपन ने बातचीत कर ली। पद जैसे कि मैं आपको बता रहा हूं लगभग 4000 पद आएंगे भाई, और बहुत ही शानदार भर्ती होने वाली है। जैसे इसके फॉर्म आएंगे मैं आपको डिटेल से वापस से बताऊंगा कि किस तरह से अपने को फॉर्म फिल करना है, किसी को कोई भी मिस्टेक नहीं करनी। जितने भी विद्यार्थी नए हैं वो सभी चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को वो सभी लाइक जरूर कर देंगे। आयु की अपन ने बातचीत कर ली, पदों की अपन ने कर ली, योग्यता 10वीं पास है, बता दिया मैंने आपको, 10वीं पास जो है वो फॉर्म फिल कर सकता है। और रणनीति के बारे में अगर अपन चर्चा करें तो भाई सीधी सी बात है, देखो मैं आपको बता देता हूं, आप हमारा ऐप डाउनलोड करें, हिमालय एजू हब ऐप का नाम है, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा भाई। हमारा ऐप जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा। हिमालय एजू हब ऐप जो है इसको आप डाउनलोड करेंगे, आपको ऐप में यह कोर्स मिल जाएगा। जेल प्रहरी भर्ती 2025 के लिए रिकॉर्डेड बैच मिलेगा आपको, रिकॉर्डेड बैच सिर्फ और सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपए में। अब इसकी विशेषता क्या है बेटा? इसकी विशेषता यह है कि टॉपिक वाइज आपको सारे वीडियो मिलेंगे, टॉपिक वाइज सारे वीडियो मिलेंगे आपको। आप एक वीडियो को कितनी भी बार देख सकते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा आपको, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा। एक आपको डिस्कशन का एक बॉक्स मिलता है, उसमें आप जो भी आपकी क्वेरी होती है, जो भी आपका क्वेश्चन होता है, आप, आपको एप्लीकेशन के अंदर जो डिस्कशन का बॉक्स मिलेगा, आप उस डिस्कशन बॉक्स में कुछ भी टाइप कर देना, आपके जो भी प्रॉब्लम आ रही हो आप वो टाइप कर सकते हैं, आपके क्वेश्चन का आंसर आपको जरूर मिलेगा। जल्दी से जल्दी आप सभी डाउनलोड करें अभी हिमालय एजू हब ऐप, और वहां से अपना जेल प्रहरी भर्ती 2025 का जो रिकॉर्डेड बैच है उसे तुरंत परचेज कर लें। ऐसा कुछ ऐप आपको दिखाई देगा हिमालय एजू हब, और इसे तुरंत इंस्टॉल कर लें, है ना। इसके बाद में अगर मैं आपको एक दो बात और बताऊं कि ये परीक्षा जो होगी अपनी लगभग अपने पास में छह माह का समय है, छह महीने का समय है।
पार्ट है तीन, कौन कौन से? मैथ रीजनिंग वाला जो पार्ट है भाई सबसे ज्यादा वेटेज है उसका। उसके बाद में देखें तो अपन राजस्थान वाला जो पार्ट है उसके तीस क्वेश्चन आएंगे, और मैथ रीजनिंग वाले पार्ट से कितने आ रहे हैं? पैंतालीस आ रहे हैं। इंडिया जीके वाले पार्ट से कितने आ रहे हैं? पच्चीस आ रहे हैं। तो देखो मुख्य फोकस जो है अपना किस पे होना चाहिए, एक तो मैथ रीजनिंग के सवाल गलत नहीं हो, राजस्थान के सवाल गलत नहीं हो, और इंडिया जीके भी अपन साथ साथ में पढ़ते रहें और चीजों को रिवाइज करते रहें। आप सभी कोर्स परचेज कर लें, रिकॉर्डेड बैच है, सारी classes as soon as possible हो सके उतना जल्दी आप सिलेबस को निपटाओ। आप ऐसे मान के चलो अप्रैल में एग्जाम है, फेब में आपका सिलेबस आसानी से कंप्लीट हो जाना चाहिए, हर हालत में कंप्लीट हो जाना चाहिए आपका बीस फेब के आसपास। बीस फेब के आसपास में आपका जो सिलेबस है यह कंप्लीट हो जाना चाहिए, ताकि आप चीजों को एक दो बार वापस से रिवाइज भी कर सको, करंट अफेयर्स को अच्छे से पढ़ सको। तो इसलिए प्यारे बच्चों तुरंत डाउनलोड करें एप्लीकेशन, कोर्स परचेज करें। अब अगली जो आपकी दिवाली होगी वो दिवाली आप सभी वर्दी में मनाओगे, अपनी सरकारी नौकरी के टैग के साथ मनाओगे। तो I hope आप जल्दी से जल्दी नौकरी लगें, आप स्वस्थ रहें, आप अच्छे से पढ़ें, अच्छे से रहें। तो जल्दी ही मिलते हैं अपने नेक्स्ट इंफॉर्मेशनल प्यारे से वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।